हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका आपका अपना यूट्यूब चैनल Ab padhega india में। आज हम लेकर आए हैं आपके लिए bihar SI Bihar daroga का प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन जो कि 2018 में हुआ था। ये क्वेश्चन आपके आने वाले आगे सारे एग्जाम्स के लिए काफ़ी लाभदायक होंगे। इससे आपको एक क्वेश्चन का पैटर्न पता चल जाएगा कि किस प्रकार के क्वेश्चन bihar SI के एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन दबा दीजिए ताकि हमारे सारे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। तो आइए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन था, संस्थाएँ और संघ बनाने का अधिकार किस प्रकार का अधिकार है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी केवल नागरिकों के किए सुनिश्चित स्वतंत्रता का अधिकार है। ठीक है, केवल नागरिकों के लिए सुनिश्चित स्वतंत्रता का अधिकार है ये। क्लियर है? चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, ओजोन क्षेत्र से क्या तात्पर्य है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी समताप मंडल में ओजोन परत की मोटाई कम होना। समताप, देखिए ओजोन जो छिद्र है वो तकनीकी रूप से कोई एक ऐसा छिद्र नहीं है जहां ओजोन उपस्थित नहीं होती है, बल्कि वास्तव में यह अंटार्कटिक के ऊपर समताप मंडल में अपवाद स्वरूप एक क्षीण ओजोन क्षेत्र कहलाता है। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र संघ दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, 24 अक्टूबर को मनाया जाता है। क्लियर है? देखिए अगर हम संयुक्त राष्ट्र सप्ताह की बात करते हैं तब वो मनाया जाता है 20 से लेकर 26 अक्टूबर के बीच में। क्लियर है? अगर हम बात करते हैं संयुक्त राष्ट्र संघ की, तो संयुक्त राष्ट्र संघ का स्थापना भी हुआ था 24 अक्टूबर 1945 को। इसका हेडक्वार्टर न्यूयॉर्क में है। इसके मेंबर कंट्री अभी एक सौ तिरानवे हैं और यूएन के 6 अंग हैं। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए और कूट का प्रयोग कर कर सही उत्तर दीजिए। तो देखिए यहाँ है कुछ बाघ आरक्षित क्षेत्र के नाम दिए हुए गए हैं और उनसे उनके संबंधित राज्य को मिलान करना है। तो अगर हम इंद्रावती की बात करते हैं, इंद्रावती की बात करते हैं तो ये कहाँ है? छत्तीसगढ़ में है। अगर हम पेरियार की बात करते हैं तो पेरियार केरल में है। सिमलीपाल की बात करते हैं तो सिमलीपाल उड़ीसा में है और बांदीपुर की बात करते हैं तो बांदीपुर कर्नाटक में है। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन है हमारा, कौन सा यंत्र तरल पदार्थों के विशिष्ट गुरुत्व को मापता है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी हाइड्रोमीटर। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन है, सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए। तो इसका देखिए कुछ इस साइड उद्योग के नाम दिए गए हैं और दूसरे साइड कुछ जगह के नाम दिए गए हैं, उससे आपको मैच करना है। तो अगर हम रेलवे उपकरण की बात करते हैं तो रेलवे उपकरण भिलाई से मैच करेगा। मोटर वाहन की अगर बात करते हैं तो मोटर वाहन जबलपुर मध्य प्रदेश से मिलेगा। पोत निर्माण की बात करते हैं तो पोत निर्माण कोची केरल से मैच करेगा। और अगर साइकिल की बात करते हैं तो साइकिल का सबसे बड़ा इंडस्ट्री लुधियाना, जो कि पंजाब में स्थित है। क्लियर है? लुधियाना से एक और चीज याद रखिएगा कि सबसे बड़ा हौजरी से जो रिलेटेड चीज है वो भी कहाँ है? लुधियाना में ही है। क्लियर है? चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, पौधे मिट्टी में घुले हुए नाइट्रेट को अवशोषित करते हैं तथा इन्हें परिवर्तित कर देते हैं। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी प्रोटीन में। देखिए यौगिक जैसे कि नाइट्रेट हो गया, नाइट्राइट हो गया या अमोनिया हो गया, ये सबको पौधा कहाँ से लेता है? मिट्टी से लेता है और इसका प्रयोग प्रोटीन के निर्माण में कर लेता है। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन है, हवा से परागण को क्या कहते हैं? देखिए परागण हवा से भी होता है, तो हवा से जो परागण होता है उसको क्या बोला जाता है? वायु परागण, यानी ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, युवा जो कि प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना के अंतर्गत एक कौशल विकास कार्यक्रम है, किसके द्वारा आरंभ किया गया था? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number D, Delhi police. ये जब एग्जाम हुआ था उस टाइम का करंट का क्वेश्चन था, क्योंकि ये जो बात हो रही है ये बात अगस्त 2017 की हो रही है। क्लियर है? कब की हो रही है? अगस्त 2017 की बात हो रही है, क्योंकि अगस्त 2017 में ही प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना के अंतर्गत युवा की शुरुआत की गई थी और इसके उद्घाटन उस समय के तत्कालीन गृह मंत्री राजनाथ सिंह ने किया था। अगला क्वेश्चन है हमारा, केसर का मुख्य उत्पादक राज्य कौन सा है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number C, Jammu and Kashmir. अगला क्वेश्चन है, सत्रिया किस राज्य की शास्त्रीय नृत्य शैली है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी असम की है। क्लियर है? कहाँ की है? असम की। अगर हम बात कुछ और लोक नृत्य की कर लेते हैं तो असम की और कुछ लोक नृत्य आप याद रखिएगा, जैसे कि एज फॉर एग्जाम्पल है बिहू, नट पूजा, खेल गोपाल, कली गोपाल इत्यादि। ठीक है, अगर हम बात दूसरे ऑप्शंस की कर लेते हैं, अगर हम बात मणिपुर की करते हैं तो मणिपुर से याद रखिएगा कि मणिपुर का है मणिपुरी, रखाल, नटरास, महारास, ये सारा कहाँ का है? मणिपुर का है। क्लियर है? अगर हम बात उत्तर प्रदेश की करते हैं तो उत्तर प्रदेश से याद रखिएगा रासलीला, नौटंकी, झूला, जैता, ये सारा उत्तर प्रदेश का है। अगर हम बात आंध्र प्रदेश की कर लेते हैं तो आंध्र प्रदेश का कुछ लोक नृत्य याद रखिएगा, जैसे कि कुचिपुड़ी, मोहिनीअट्टम, सीधी मधुरी, ये सारा किसका है? आंध्र प्रदेश का है। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है हमारा, भारत का प्रथम उर्वरक प्लांट कहाँ स्थापित किया गया था? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, सिंदरी में, जो कि अभी कहाँ है? तत्कालीन ये झारखंड में, पहले बिहार में था। ठीक है, इसकी स्थापना कब हुई है? उन्नीस सौ इक्यावन में हुई है। क्लियर है? देखिए भारतीय उर्वरक निगम की भी स्थापना कब हुई है? उन्नीस सौ इक्यावन में हुई है और इसी के तहत एशिया का सबसे बड़ा उर्वरक संयंत्र सिंदरी में लगाया गया था। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन है हमारा, किसी तत्व के समस्थानिक से क्या तात्पर्य है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी उस तत्व के परमाणु जितनी परमाणु संख्या समान हो। क्लियर है? मतलब कहने का मतलब है परमाणु संख्या समान हो लेकिन न्यूट्रॉनों की संख्या क्या हो, भिन्न भिन्न हो, वो कहलाता है समस्थानिक। ठीक है, जैसे कि एग्जांपल अगर हम बात करते हैं तो हम लोग बात कर लेते हैं कार्बन की। जैसे हम लोग कार्बन 12, कार्बन 13, कार्बन 14 लिखते हैं। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस गुरु, किस सिख गुरु ने गुरुमुखी लिपि की शुरुआत की थी? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, यानी गुरु अंगद देव ने। ठीक है, गुरु अंगद देव की अगर बात करते हैं तो ये सिखों के केमे गुरु थे? ये सिखों के दूसरे गुरु थे। ठीक है, इनका प्रारंभिक नाम क्या था? इनका जो प्रारंभिक नाम था वो था लहना। ठीक है, क्लियर है? चलिए, और इस एक इनसे एक चीज और याद रखिएगा गुरु अंगद देव से कि इन्होंने ही गुरु नानक द्वारा शुरू की गई लंगर व्यवस्था को अस्थायी बना दिया गया था। मतलब लंगर व्यवस्था शुरू किसने किया था? गुरु नानक ने, लेकिन उसको अस्थायी किसने बना दिया था? तो गुरु अंगद देव ने ही बना दिया था। अगर हम दूसरे ऑप्शन की बात करते हैं, गुरु अर्जुन देव की अगर बात करते हैं तो गुरु अर्जुन देव सिखों के पांचवें गुरु थे। ठीक है, और इन्होंने ही सिखों के धार्मिक ग्रंथ आदि ग्रंथ की रचना की थी। ठीक है, आदि ग्रंथ जिसको सिखों का धार्मिक ग्रंथ माना जाता है उसकी रचना गुरु अर्जुन देव ने ही की थी। क्लियर है? और साथ ही साथ इनसे एक और याद चीज रखिएगा कि इन्होंने अमृतसर जलाशय के मध्य में हरमंदर साहब का निर्माण भी करवाया था। साथ ही साथ इन्होंने इनको किसने मरवा दिया था? और जहांगीर ने मरवा दिया था, याद रखिएगा। अगर हम गुरु नानक की बात करते हैं तो गुरु नानक सिखों के पहले गुरु थे। ठीक है, और इन्हीं के जितने भी अनुयायी बने वही जाके क्या कहलाए? सिख कहलाए। क्लियर है? गुरु गोविंद सिंह की बात करते हैं तो ये गुरु गोविंद सिंह दसवें गुरु थे जो कि अंतिम सिख गुरु थे। और इनसे एक चीज याद रखिएगा कि गुरु गोविंद सिंह ने ही अपने आप को सच्चा पातशाह कहा था। क्या कहा था? सच्चा पातशाह कहा था। और इन्होंने सोलह सौ निन्यानवे ईस्वी में खालसा पंथ की स्थापना भी की थी। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, निम्न वक्तव्यों पर विचार कर सही उत्तर का चयन कीजिए। तो इसका जो सही उत्तर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि ए और बी दोनों सही है और आर ए की पुष्टि करता है। मतलब हिमालय से निकलने वाली नदियां बारहमासी नदियां हैं, बिल्कुल सही बात है। और हिमालय नदियों का उद्गम उद्गम स्रोत हिमालयों में स्थित है, तो यह भी बिल्कुल सही है। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन है, किसी भी राजनीतिक दल को राष्ट्रीय दल बनने के लिए कितने राज्यों में मान्यता जरूरी है? तो इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि चार राज्यों में। देखिए, किसी भी राजनीतिक दल को राष्ट्रीय दल बनने के लिए जो कंडीशन है वो ये है कि या तो लोकसभा या विधानसभा चुनाव में न्यूनतम चार राज्यों में कुल वैध मतों का छः परसेंट मत प्राप्त कर ले, ठीक है, या फिर लोकसभा की चार सीटें जीत ले, या तो फिर दूसरा कंडीशन ये है कि न्यूनतम कम से कम तीन विभिन्न राज्यों में लोकसभा की दो परसेंट सीट जीत ले। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में भारत में प्रथम सहकारी आंदोलन का आरंभ हुआ था? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, यानी कि कृषि ऋण। भारत में पहला सहकारी आंदोलन ब्रिटिश शासन के दौरान कृषि ऋण के साथ आरंभ हुआ था। क्लियर है? चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 18, नींबू बाजगो नामक बांध निम्नलिखित में से कौन सी नदी पर स्थित है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी सिंधु नदी पर स्थित है। ठीक है, और ये क्या है? जम्मू एंड कश्मीर में लेह के निकट सिंधु नदी पर है। ठीक है, और ये क्या है? एक तरह का विद्युत परियोजना है। ठीक है, क्या है? विद्युत परियोजना। और इसका उद्घाटन 12 अगस्त 2014 को तत्कालीन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा किया गया था। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन है, किसी वस्तु की कीमत में वृद्धि से क्या अभिप्रेत है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी मुद्रा के मूल्य में गिरावट और वस्तु के मूल्य में वृद्धि। अगला क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सी पार्टी या संगठन डॉक्टर अंबेडकर द्वारा स्थापित नहीं किया गया था? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number A, Dalit Mukti Morcha. जो दलित मुक्ति मोर्चा है वो डॉक्टर अंबेडकर के द्वारा नहीं स्थापित किया गया था। बाद बाकी समता सैनिक दल, स्वतंत्र मजदूर संघ, the Republic Party of India, ये तीनों किनके द्वारा किया गया था? डॉक्टर अंबेडकर के द्वारा ही किया गया था। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन है, जल शोधन का कौन सा तरीका सूक्ष्म जीवों को नष्ट नहीं करता है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, निस्पंदन, यानी जिसको हम लोग इंग्लिश में अगर बोलते हैं तो बोलेंगे फिल्ट्रेशन। और फिल्ट्रेशन में क्या होता है? ये जीवाणु को निकाल देता है, उसको मारता नहीं है। अगला क्वेश्चन है, एनएसडीएल का पूरा नाम क्या है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number D, National Securities Depository Limited. ठीक है, और इसकी स्थापना कब हुई थी? इसकी स्थापना हुई है उन्नीस सौ छियासी में, छियानवे में, और इसका जो हेडक्वार्टर है वो है मुंबई में। क्लियर है? चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, कीट बंद से होने वाली खुजली किसके कारण होती है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, यानी कि फॉर्मिक एसिड के द्वारा होता है। ठीक है, फॉर्मिक एसिड का केमिकल फार्मूला क्या होगा? C H two O two. Clear है? चलिए अगला क्वेश्चन है, निम्न हस्तियों पर विचार करें, नसरुद्दीन शाह, गिरीश कर्नाड, डॉली ठाकुर और मकरंद देशपांडे, इनमें से कौन थिएटर से जुड़े हुए हैं? ठीक है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी उपरोक्त सही, मतलब चारों के चारों क्या है, जुड़े हुए हैं थिएटर से। अगर हम बात कर लेते हैं इन चारों की, तो देखिए जो नसरुद्दीन शाह हैं वो तो कास्टिंग डायरेक्टर, नसरुद्दीन शाह आप लोग जानते ही हैं, एक्टर हैं। ठीक है, अगर हम लोग डॉली ठाकुर की बात करते हैं तो ये कास्टिंग डायरेक्टर हैं। अगर गिरीश कर्नाड की बात करते हैं तो ये कन्नड़ अभिनेता हैं। मकरंद देशपांडे भी क्या है, फिल्म से रिलेटेड है। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन है, महात्मा गांधी राष्ट्रीय समुद्री उद्यान कहाँ अवस्थित है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि पोर्ट ब्लेयर में स्थित है। ठीक है, और इसकी स्थापना कब हुई थी? इसकी स्थापना हुई है उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी में। क्लियर है। चलिए अगला क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, कुछ नहीं में कुछ का सर्जन किस नियम के विरुद्ध है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी द्रव्यमान ऊर्जा का संरक्षण नियम के ये विरुद्ध है। ऊर्जा का संरक्षण नियम यही कहता है कि ना तो ऊर्जा बनाया जा सकता है ना ही ऊर्जा नष्ट किया जा सकता है, मतलब energy is neither be created nor be destroyed. Clear है। अगला क्वेश्चन है हमारा, भूमध्य रेखा निम्नलिखित में से किस देश से होकर नहीं गुजरती है? ठीक है, याद रखिएगा भूमध्य रेखा तेरह देशों से होकर गुजरती है। ठीक है, जिसमें कि मैक्सिको शामिल नहीं है, यानी कि मैक्सिको से होकर भूमध्य रेखा नहीं गुजरती है। अगला क्वेश्चन है, विश्व के इतिहास में पहली परमाणु आपदा कब हुई थी? तो इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी 6 अगस्त 1945 को। ठीक है, 6 अगस्त 1945 को लिटिल बॉय, ठीक है, लिटिल बॉय नामक एक बम जापान के हिरोशिमा शहर पर पटका गया था अमेरिका के द्वारा। ठीक है, और फिर उसके बाद 9 अगस्त 1945 को फिर से अमेरिका के द्वारा ही जापान के नागासाकी पर बम पटका गया। क्लियर है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 29, कह रहा है हस्तांतरण मूल्य का संबंध निम्न में से किससे है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कर व लेखांकन से। अगला क्वेश्चन है, भारत के किस राज्य में सर्वाधिक सिंचाई ट्यूबवेल द्वारा की जाती है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी उत्तर प्रदेश। ठीक है, देखिए अगर हम बात करते हैं तो तिरानवे दशमलव आठ चार, कितना, 93.84 लाख हेक्टेयर क्षेत्र के साथ उत्तर प्रदेश ट्यूबवेल सिंचाई के अंतर्गत सबसे बड़ा राज्य है, जो भारत के पूर्व सिंचित क्षेत्र का कितना है, लगभग अट्ठाईस दशमलव एक नौ परसेंट के बराबर है। ठीक है, और एक चीज और याद रखिएगा कि पूरे विश्व में सर्वाधिक ट्यूबवेलों की संख्या भी भारत में ही है। ठीक है, अगला क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, गौतम बुद्ध के संवादों की भाषा क्या थी? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी पाली। ठीक है, क्या होगा, पाली। अगर हम बात कर लेते हैं गौतम बुद्ध की, तो गौतम बुद्ध का जो जन्म है वो पाँच सौ तिरसठ बीसी में हुआ था। कब हुआ था? पाँच सौ तिरसठ बीसी में। कहाँ? लुम्बिनी में। इनकी मृत्यु चार सौ तिरासी बीसी में हुई थी। कहाँ? कुशीनगर में। अगर इनके हम प्रथम उपदेश की बात करते हैं तो ये अपना प्रथम उपदेश दिए थे सारनाथ में। सर्वाधिक उपदेश अगर पूछता है तो सर्वाधिक उपदेश दिए थे श्रावस्ती में। और इनकी, इनको ज्ञान की प्राप्ति हुई थी पैंतीस वर्ष की आयु में। कहाँ? बोध गया में। ठीक है, पीपल ब्रिज के नीचे। और कभी-कभी पूछा जाता है कौन से नदी के किनारे, तो नदी का भी नाम याद रखिएगा, निरंजना नदी के किनारे। ठीक है, और कौन से दिन? वैशाख पूर्णिमा के दिन। क्लियर है। चलिए अगला क्वेश्चन है, विश्व एड्स दिवस निम्नलिखित में से किस तारीख को मनाया जाता है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा 1 दिसंबर, यानी ऑप्शन नंबर डी। और ये सबसे पहले कब मनाया गया था? सबसे पहले 1988 में मनाया गया था। क्लियर है। अगर हम बात एड्स की कर लेते हैं तो एड्स का जो फुल फॉर्म होता है वो होता है acquired immuno deficiency syndrome. Clear है। अगर यहीं पे हम और ऑप्शंस की बात कर लेते हैं तो 12 जनवरी को मनाया जाता है नेशनल यूथ डे। क्या मनाया जाता है? नेशनल यूथ डे, ठीक है। और अगर हम 1 मई को बात करते हैं तो 1 मई को मनाया जाता है मजदूर दिवस, ठीक है, मजदूर दिवस। क्लियर है। चलिए अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन रक्षा मंत्रालय का विभाग है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा रक्षा विभाग भी रक्षा मंत्रालय का विभाग है, ठीक है। रक्षा अनुसंधान एवं विकास विभाग भी रक्षा का है, ठीक है। रक्षा उत्पाद विभाग भी इसका है, ठीक है, लेकिन रक्षा वित्त विभाग नहीं है। क्लियर है। चलिए, निम्नलिखित में से किस शहर में बांग्लादेश द्वारा नया कूटनीतिक केंद्र यानी डिप्लोमेटिक स्टेशन खोला गया है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, यानी चेन्नई के, चेन्नई में, ठीक है। और इसकी घोषणा की गई थी उस समय यानी अगस्त 2017 में की गई थी। अगर हम बांग्लादेश की बात कर लेते हैं तो बांग्लादेश की राजधानी है ढाका और करेंसी है टका। क्लियर है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, फुटबॉल में ध्यानचंद पुरस्कार 2017 में से 2017 से किसे सम्मानित किया गया है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, यानी सैयद शहीद हाकिम को। क्लियर है। चलिए, ये शुरुआत कब की गई थी ध्यानचंद पुरस्कार? ये ध्यानचंद पुरस्कार शुरुआत की गई थी 2002 में और इसमें 5 लाख रुपया इनाम मिलता है। क्लियर है। अगला क्वेश्चन है, बंगाल के विभाजन को रद्द किया गया, तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी लॉर्ड हार्डिंग के द्वारा। किसके द्वारा? लॉर्ड हार्डिंग के द्वारा। और का देखिए लॉर्ड हार्डिंग की अगर हम टाइम बात करते हैं तो 1910 से लेके 1916 तक था। और बंगाल विभाजन रद्द कब हुआ है? 1911 में। तो यहां से भी क्लियर पता चल रहा है कि किसके द्वारा किया गया था, लॉर्ड हार्डिंग के द्वारा किया गया था। और लगा कब था? लगा था लॉर्ड कर्जन के समय 1905 में बंगाल विभाजन। अगला क्वेश्चन है हमारा, भारतीय रॉकेट से छोड़े गए विश्व के सबसे छोटे अंतरिक्ष यान का नाम क्या है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी स्प्राइट, ठीक है। और ये कब छोड़ा गया था? 23 जून 2017 को छोड़ा गया था। और इसके अगर हम डायमेंशंस की बात कर लेते हैं तो इसका डायमेंशन था 3.5 centimetre into 3 centimetre into 5 centimetre. Clear है, ये इसका डायमेंशन था। अगला क्वेश्चन है हमारा, भारत में पहली बार किसने वार्षिक आय को अनुमानित किया था? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, यानी दादा भाई नौरोजी के द्वारा। और कब किया गया था? 1876 में सर्वप्रथम राष्ट्रीय आय का अनुमान लगाया गया था। अगर हम दादा भाई नौरोजी की बात कर लेते हैं तो इनसे एक और चीज याद रखिएगा कि इनको grand old man of India बोला जाता है। क्या बोला जाता है? Grand old man of India बोला जाता है।
अगला क्वेश्चन है हमारा, फ्रंटियर गांधी किसे कहा जाता है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी खान अब्दुल गफ्फार खान को बोला जाता है। ठीक है, फ्रंटियर गांधी कभी कभी ये इसको ये भी पूछ देगा कि सीमांत गांधी किसको कहा जाता है, तो ये भी वही है, फ्रंटियर गांधी को ही सीमांत गांधी कहा जाता है। ठीक है, अगर हम लोग खान अब्दुल गफ्फार खान की बात कर लेते हैं तो इनसे एक और चीज़ याद रखिएगा कि इन्हीं को ही बच्चा खान के रूप में भी जाना जाता है। क्या जाना जाता है? बच्चा खान के रूप में जाना जाता है। क्लियर है? चलिए अब अगला क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा संविधान संशोधन राष्ट्रपति के मामले को पूर्ण विचार करने के लिए मंत्रिमंडल को भेजने की शक्ति प्रदान करता है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी 44। ठीक है, और कब हुआ था ये? 1978 में। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी प्रार्थना समाज की मांग नहीं थी? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, लड़के व लड़कियों की विवाह की आयु में वृद्धि करना उनकी मांग नहीं थी। स्त्री विवाह था, विधवा पुनर्विवाह था, अपरिष्टता की समाप्ति था, लेकिन लड़के व लड़कियों की विवाह की आयु में वृद्धि करना उनकी मांग नहीं थी। क्लियर है? अगर हम बात करते हैं प्रार्थना समाज की, तो प्रार्थना समाज की स्थापना अठारह सौ सड़सठ में की गई थी। ठीक है, और किसके द्वारा? डॉक्टर आत्माराम आत्माराम पांडुरंग के द्वारा की गई थी। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन है, भारत के लिए अमेरिका से कच्चा तेल का पहला जहाज किस पोर्ट पर पहुंचा था? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा option number D, Paradip port पर। और पारादीप पोर्ट है कहाँ? उड़ीसा में है। ठीक है, और कब पहुंचा था? अक्टूबर 2017 में लेके पहुंचा था। 1.6 मिलियन बैरल तेल था उसमें। अगला क्वेश्चन है, रामनाथ कोविंद भारत के कौन से राष्ट्रपति बने हैं? तो इसका जो सही आंसर है वो होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी चौदहवें राष्ट्रपति वो बने हैं। और ये कब बने थे? 25 जुलाई 2017 को उन्होंने अपने पद की शपथ ली थी। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन है, सूची एक को सूची दो के साथ सुमेलित करिए और सही आंसर चुने। ठीक है, तो देखिए ये सिंधु घाटी सभ्यता के कुछ स्थल दिए हुए हैं और इसको आपको मिलाना है। तो लोथल सबको पता है कि लोथल गुजरात में है। ठीक है, अगर हम रोपड़ की बात करते हैं तो रोपड़ पंजाब में है। अगर हम राखीगढ़ी की बात करते हैं तो राखीगढ़ी हरियाणा में है। और कालीबंगा की बात करते हैं तो कालीबंगा राजस्थान में है। इससे याद रखने वाली चीज़ ये है, ठीक है, कि लोथल को याद रखिएगा कि यह सिंधु घाटी सभ्यता का बंदरगाह भी था। ठीक है, कालीबंगन से याद रखिएगा कि काली चूड़िए, जुते हुए खेत और अग्निकुंड अग्निकुंड का प्रमाण सब कुछ यहीं से मिला था। अगर अगर राखीगढ़ी की बात करते हैं तो राखीगढ़ी से याद रखिएगा कि यह वर्तमान भारत में सबसे बड़ा नगर है सिंधु घाटी सभ्यता का। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन है, भारत के संविधान की उद्देशिका के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो इसका जो सही आंसर है वो होगा कि उद्देशिका स्वयं न्यायालय में परिवर्तनीय नहीं है, तो ये बिल्कुल सही है। उद्देशिका उन उद्देश्यों को बताती है जिन्हें संविधान स्थापित करता और आगे बढ़ाना चाहता है, ये गलत है। उद्देशिका उस स्रोत को अंकित करता है जहां से संविधान अपना प्राधिकार प्राप्त करता है, तो ये बिल्कुल सही है।
अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन पेटेंट के संदर्भ में सही नहीं है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी यह अत्यंत समय के लिए प्रदान नहीं किया जाता है। पेटेंट की अवधि क्या होती है? एक फिक्स्ड अवधि होती है, मतलब कुछ समयों के लिए यह प्रभावी होता है। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन है, सतलुज नदी अपने स्रोत से लेकर डेल्टा तक गुजरती है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी चीन, भारत एवं बांग्लादेश से। क्लियर है? देखिए यह तीन देश चीन, भारत और बांग्लादेश से होकर प्रभावित होती है। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा देश भारत की सीमा से नहीं लगता है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी ताइवान। ठीक है, देखिए भारत की अगर अपनी सीमाओं रेखा से बात करते हैं तो वो पश्चिम में, अगर हम बात पश्चिम की कर लेते हैं भारत की, तो वो पश्चिम में पाकिस्तान के साथ लगता है। ठीक है, उत्तर पूर्व में अगर बात कर लेते हैं तो उत्तर पूर्व में चीन, नेपाल और भूटान से लगता है। और अगर पूर्व में बात कर लेते हैं पूरब की दिशा में, तो पूरब में म्यांमार और बांग्लादेश से लगता है भारत की सीमा। क्लियर है? तो ताइवान नहीं है, तो ताइवान सही आंसर होगा इसका। अगला क्वेश्चन है, यूनेस्को का डायरेक्टर जनरल कौन है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, यानी ऑद्रे अजोबे। क्लियर है? अगर हम लोग यूनेस्को की बात कर लेते हैं तो यूनेस्को का गठन 1945 में हुआ है और इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? इसका हेडक्वार्टर है पेरिस, फ्रांस में। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन है, किस राजनीतिज्ञ ने द कोलियन ईयर्स 1996 टू 2012 नामक पुस्तक लिखी है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी प्रणब मुखर्जी जी ने लिखी है। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन है हमारा, सूची एक को सूची दो के साथ मिलान कीजिए, जिसमें कि है मौलिक अधिकार एक साइड दिया हुआ है, संवैधानिक प्रावधान और दूसरा स्रोत दिया हुआ है। ठीक है, तो अगर हम इसके बात करते हैं तो देखिए जो मौलिक अधिकार है वो किस कहाँ से लिया गया है? अमेरिका से लिया गया है। मौलिक अधिकार किसके साथ मिलेगा? अमेरिका के साथ। राज्य के नीति निदेशक तत्व की बात करते हैं तो राज्य के नीति निदेशक तत्व आयरलैंड के साथ। अगर इसी के बाद हम संसदीय सरकार की मंत्रिमंडल सरकार की बात करते हैं तो ये किसके साथ मिलेगा? ये ब्रिटेन के साथ। और केंद्र राज्य संबंध किसके साथ? कनाडा के साथ। ठीक है, केंद्र राज्य संबंध से याद रखिएगा, केंद्र राज्य संबंध किसमें है? सातवीं अनुसूची में है। और इसी के तहत तीन सूचियों का प्रावधान किया गया है, संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन है, किसे भारत का नियंत्रक एवं महालेखक परीक्षक नियुक्त किया गया है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, यानी राजीव महर्षि। और ये कौन से नंबर वाले हैं? तेरहवें नंबर वाले हैं। ठीक है, थर्टींथ नंबर वाले हैं ये। क्लियर है? अगर हम बात कर लेते हैं नियंत्रक एवं महालेखक परीक्षक की, तो इससे याद रखिएगा कि इसका प्रावधान कहाँ है? इसका प्रावधान अनुच्छेद 148 से लेकर एक सौ इक्यावन के बीच में किया गया है। ठीक है, इसकी पदावधि होती है छः वर्ष या फिर पैंसठ वर्ष, जो भी पूर्व हो जाए। और इसकी नियुक्ति किनके द्वारा? इनके नियुक्ति हमारे राष्ट्रपति के द्वारा किया जाता है। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन है, सर क्रिक विवाद किन दो देशों के मध्य है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी भारत पाकिस्तान के मध्य है। सर क्रिक पाकिस्तान के सिंध प्रांत पर कच्छ के रण में भारत के गुजरात राज्य के मध्य एक विवादित जलधारा है। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित देश ने वर्ष 2040 तक पेट्रोल और डीजल कारों की बिक्री पर पूरी तरह से प्रतिबंध लगाने का निर्णय लिया है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी किसने किया है? फ्रांस ने किया है ये। ठीक है, अगला क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा मोबाइल ऐप केंद्रीय ग्रामीण विकास मंत्रालय द्वारा सड़कों के रख रखाव हेतु बनाया गया है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी आरंभ ऐप। और ये कब लॉन्च किया गया था? ये लॉन्च किया गया था जुलाई 2017 में। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन है हमारा, भारत के किस राज्य को यूएन पब्लिक सर्विस अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी पश्चिम बंगाल। और पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी को किसके लिए? कन्याश्री, याद रखिएगा ये कन्याश्री प्रकल्प योजना के लिए, ठीक है, 2017 में यूएन पब्लिक सर्विस अवार्ड से सम्मानित किया गया था। अगला क्वेश्चन है, ग्लोबल हंगर इंडेक्स निम्नलिखित में से किसके द्वारा प्रकाशित किया जाता है? तो ग्लोबल हंगर इंडेक्स जो है वो प्रकाशित किया जाता है international food policy research institute के द्वारा, ठीक है। अगर हम international food policy research institute की बात कर लेते हैं तो इसका गठन 1975 में हुआ है और इसका जो हेडक्वार्टर है वो वाशिंगटन डीसी में है। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन है, नांगल किसके लिए जाना जाता है? तो इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी उर्वरक के लिए, ठीक है। नांगल है क्या? नांगल है पंजाब के रूपनगर जिले में स्थित है, ठीक है, और ये क्या करता है? यूरिया का उत्पादन करता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में से निम्नलिखित में से किस राज्य में लिंगानुपात सर्वाधिक रहा है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो होगा, देखिए लिंगानुपात की अगर बात करते हैं तो लिंगानुपात जो सर्वाधिक है वो था केरल में, ठीक है। कहाँ है? केरल में लिंगानुपात सर्वाधिक दस सौ चौरासी था। अगर सबसे कम की बात करते हैं तो सबसे कम था हरियाणा में, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, लूसी दुनिया के सबसे बड़ी चल मरुदा विस्फोट किस द्वीप में है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, यानी इंडोनेशिया में। लूसी दुनिया के सबसे बड़ी चल मरुदा विस्फोट किस द्वीप में स्थित है? इंडोनेशिया में स्थित है, ठीक है। और यह है कहाँ? इंडोनेशिया के जावा द्वीप पर सिदोर्जे शहर के निकट हुआ था ये, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, लोकतंत्र के बारे में निम्न कथनों पर विचार करें। इनमें लोगों द्वारा, इसमें लोगों द्वारा निर्वाचित सरकार का गठन होता है। लोकतंत्र में वर्तमान में सत्तासीन लोगों को हराने की संभावना काफी होती है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि एक, दो और तीन। क्लियर है? चलिए सकल घरेलू उत्पाद को किसके सभी के मूल्य के रूप में परिभाषित किया गया है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, किसी अर्थव्यवस्था में एक वर्ष में उत्पादित अंतिम वस्तुओं एवं सेवाओं के रूप में। क्लियर है। अगला क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सी मुद्राएं स्पेशल ड्राइंग राइट एसडीआर की पेटिका में आती है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर, यानी कि उपरोक्त सभी। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, भारत में निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र जैव विविधता का तप्त स्थल है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी पश्चिमी घाट। क्लियर है। चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है हमारा, कौन सा विटामिन रक्त का थक्का बनाने के लिए आवश्यक होता है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी विटामिन के। अगला क्वेश्चन है हमारा, गर्म रेगिस्तानों में तथा उनके चरों और पवन धूल से बनने वाली मृदा को क्या कहा जाता है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, यानी लोस मृदा कहा जाता है। इसको और भी क्या बोला जाता है? पवनोड। ठीक है, याद रखिएगा, पवनोड बोला जाता है। और ठीक है, लायोस का अर्थ क्या है? लायोस का अर्थ, लोयस का अर्थ क्या होता है? लोयस का अर्थ होता है खोना। ये एक्चुअली जर्मन मूल का एक शब्द है। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? ठीक है, तो 326 बीसी में सिकंदर ने भारत पर आक्रमण किया था। फिर है क्या, आरंभी ने सिकंदर और उसकी सेना का स्वागत किया और सिकंदर की मृत्यु 332 बीसी में हुई। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी केवल वन और दो। मतलब वन और दो क्या है? वन है क्या, 326 ईस्वी में सिकंदर ने भारत पर आक्रमण किया था, बिल्कुल सही है। तक्षशिला का राजा ने सिकंदर और उसकी सेना का स्वागत किया, यह भी बिल्कुल सही है। लेकिन यह गलत है कि सिकंदर की मृत्यु 332 बीसी में हुई थी। क्लियर है, सिकंदर की मृत्यु कब हुई थी? 300, देखिए जो युद्ध हुआ था सबसे पहले वो जब 326 में आया था तो 326 में उसका युद्ध हुआ था, और उसकी मृत्यु कब हुई थी? 332 में ना होके उसकी मृत्यु हुई थी 523 में। कब हुई थी? 523 ईस्वी पूर्व में। क्लियर है। चलिए अगला क्वेश्चन है, India after Gandhi the history of the world largest democracy नामक पुस्तक के रचयिता कौन है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी रामचंद्र गुहा के द्वारा ये लिखी गई है। इसे अगस्त 2007 में हॉपर कॉलिंग्स द्वारा प्रकाशित किया गया था। इस पुस्तक में ब्रिटिश साम्राज्य से स्वतंत्रता प्राप्त करने के बाद भारत के इतिहास का वर्णन किया गया है। ठीक है, इस चीज, एक चीज और याद रखिएगा कि इस पुस्तक ने अंग्रेजी की श्रेणी में 2011 का साहित्य का अकादमी पुरस्कार भी जीता है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से यूनेस्को के intangible cultural heritage in humanity from India from India में क्या शामिल नहीं है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी बिहू। देखिए भारत में कुल तेरह अमूर्त सांस्कृतिक धरोहर तत्वों को वर्तमान में यूनेस्को की मानवता अमूर्त सांस्कृतिक धरोहर की प्रतिनिधि सूची में शामिल किया गया है। क्लियर है।
अगला क्वेश्चन है, 1926 में नौजवान भारत सभा किसके द्वारा बनाई गई थी? तो इसका जो सही आंसर है वो है option number A, Bhagat Singh के द्वारा स्थापित किया गया था। और इसका उद्देश्य क्या था? इसका उद्देश्य था कि युवा किसानों और मजदूरों को एकत्रित करके ब्रिटिश शासन के विरुद्ध आंदोलन को प्रोत्साहन करना था। अगला क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र संघ ने वर्ष 2017 को किस वर्ष के रूप में घोषित किया है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो था ऑप्शन नंबर ए, यानी पर्यटन का सतत विकास के द्वारा। देखिए ये 2017 की बात बात है। अगर हम 2018 की बात कर लेते हैं तो 2018 को किया गया था अंतर्राष्ट्रीय बाजरा वर्ष के रूप में, 2019 को किया गया है देसी भाषाओं का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष के रूप में, 2020 को किया गया है पौधों के स्वास्थ्य हेतु अंतर्राष्ट्रीय वर्ष में, और 2021 को किया गया है शांति एवं विकास हेतु अंतर्राष्ट्रीय वर्ष में। तो अब जो भी नेक्स्ट अपकमिंग एग्जाम्स है उसके लिए आपको ये दोनों याद रखने होंगे, 2020 और 2021। 2020 को किया गया है किसके रूप में? पौधे के स्वास्थ्य हेतु अंतर्राष्ट्रीय वर्ष, और 2021 को किया गया शांति एवं विकास हेतु अंतर्राष्ट्रीय वर्ष। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन है, किताब उल हुद उल हिंद पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी अलबरूनी के द्वारा लिखी गई थी। ठीक है, अलबरूनी से एक और चीज याद रखिएगा कि अलबरूनी जो था वो महमूद गजनी के साथ भारत आया था। किसके साथ आया था? महमूद गजनी के साथ, महमूद गजनी के साथ भारत आया था। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन है हमारा, फरवरी 2017 में किस बैंक को भारतीय रिजर्व बैंक ने अनुसूचित बैंक का दर्जा दे दिया है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, यानी इक्विटास लघु वित्त बैंक को दिया है। ठीक है, जिसका मुख्यालय कहाँ है? जिसका मुख्यालय है चेन्नई में। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन है, धारणीय विकास की संकल्पना किससे संबंधित है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी अंतरपीढ़ीय साम्य से स्थित है। अगला क्वेश्चन है, सुमेलित कीजिए, आश्रम और आयु का सुमेलित करना है। देखिए तो ब्रह्मचर्य कहाँ है? ब्रह्मचर्य है जन्म से 25 तक, ठीक है। गृहस्थ कहाँ से कब है? 25 से 50 तक है। वानप्रस्थ कब है? 50 से 75 तक है। और संन्यास कब है? 75 से 100 वर्ष है। क्लियर है? तो ये सब मैच ही है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किन्हें ऊर्जा के इस्तेमाल किया जा सकता है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि 1 2 3 4, मतलब सब सबको किया जा सकता है, स्पंदित वायु को भी, स्प्रिंग को भी, बैटरी को भी और संधारित को भी। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन है हमारा, ब्लू चिप कंपनी क्या है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number B, blue chip company आर्थिक रूप से बहुत मजबूत होती है। कहने का मतलब क्या है? ब्लू चिप राष्ट्रीय स्तर पर मान्यता प्राप्त, पूर्णतः स्थापित और वित्तीय रूप से सुदृढ़ कंपनियां जो होती है उन्हीं को ब्लू चिप कंपनी कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, राजस्व में रैतबाड़ी प्रयोग का प्रारंभ किसके द्वारा किया गया था? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी अलेक्जेंडर रीड के द्वारा किया गया था। ठीक है, रैतबाड़ी प्रथा की शुरुआत हुई कब थी? हुई थी 1820 में। कब हुई थी? 1820 में। और किसके द्वारा? सर थॉमस मुनरो और कैप्टन अलेक्जेंडर रोड के द्वारा किया गया था। देखिए रैतबाड़ी प्रथा में स्वामित्व का अधिकार किसको सौंपा गया था? किसानों को सौंपा गया था, यह भी याद रखिएगा। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ।
अगला क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सी आग्नेय चट्टान नहीं है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी सेल। और सेल किसको बोले जा, बोला जाता है? जो स्लेटी पत्थर होते हैं हमारा, स्लेट वाला जो पत्थर होता है, स्लेटी पत्थर, इसी को भी क्या, इसी को ही क्या बोला जाता है? सेल बोला जाता है। अगला क्वेश्चन है, महिला क्रिकेट आईसीसी विश्व कप 2017 किस देश ने जीता है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी इंग्लैंड ने जीता है। ठीक है, और किसको हराकर जीता था? भारत को हराकर जीता था। भारत कितने रन से हारा था? नौ रन से हारा था उस मैच में। ठीक है, और ये इंग्लैंड के लिए कौन सा था? ये इंग्लैंड के लिए चौथा वर्ल्ड कप था जो वो जीता था महिला क्रिकेट में। अगला क्वेश्चन है, सुनहरी गोल्डन चावल क्या है? तो इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यह एक ट्रांसजेनिक चावल की किस्म है जिसमें कैरोटीन के लिए जीन तत्व उपलब्ध हैं। ठीक है, देखिए जो गोल्डन राइस चावल जो है वो एक चावल का किस्म है जिसे चावल के खाने योग्य भाग में विटामिन ए के पूर्ववर्ती बीटा कैरोटीन को जैव संशोधित करने हेतु अनुवांशिक अभियंत्रण द्वारा उत्पादित किया जाता है। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन है, नीति आयोग के उपाध्यक्ष कौन है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी यानी राजीव कुमार। और राजीव कुमार हैं कौन? एक तरह के अर्थशास्त्री हैं, मतलब इकोनॉमिस्ट थे। ठीक है, अगर हम नीति आयोग की बात करते हैं तो इसको योजना आयोग के जगह पर लाया गया था और कब लाया गया था? एक जनवरी 2015 को लाया गया था। और इसका फुल फॉर्म क्या होता है नीति का? नीति का फुल फॉर्म है national institute for transforming India. Clear है? चलिए अगला क्वेश्चन है, भारत के लिए राष्ट्रीय कैलेंडर का पहला मास क्या है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी चैत। देखिए भारत का जो राष्ट्रीय कैलेंडर है वो किस पे आधारित है? शक संवत पर आधारित है। ठीक है, आप लोग पढ़े भी होंगे शक संवत, तो शक संवत पर आधारित है जिसमें चैत को पहला मनाया महीना माना जाता है। जब बसंत का आगमन होता है तो उसी टाइम चैत को माना जाता है। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन है, मानव रक्त का पीएच साधारणतः कितना होता है? तो देखिए मानव रक्त का जो पीएच होता है वो साधारणतः सात दशमलव तीन पाँच से लेके सात दशमलव चार पाँच तक होता है। ठीक है, ये मानव रक्त का साधारण पीएच है। और देखिए ये भी याद रखिएगा कि यदि रक्त का पीएच अगर छः दशमलव आठ से कम हो, ठीक है, या सात दशमलव आठ से अधिक हो जाए, ठीक है, तो कोशिकाएं कार्य करना बंद कर देती है और व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है। और अगर आदर्श पूछे कि रक्त के लिए एक आदर्श पीएच, तो सात दशमलव चार हो जाएगा आंसर। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन है, पुस्तक I too won't I on reform rhetoric and resolve के रचयिता कौन है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा option number D Raghuram Rajan, जो कि आरबीआई के गवर्नर भी रह चुके हैं। और इस पुस्तक में कहा क्या गया है, इस पुस्तक में रघुराम राजन ने कहा था कि उन्होंने विमुद्रीकरण का समर्थन नहीं किया क्योंकि उनका मानना था कि इस निर्णय से कोई भी ज्यादा टाइम मतलब दीर्घकालीन लाभ नहीं हो सकता है। अगला क्वेश्चन है, जब एक अर्थव्यवस्था वृद्धि दबावों से गुजर रही है तो क्या उपाय अपनाने चाहिए? तो इसका जो सही आंसर है वो है कि प्रत्यक्ष करों को बढ़ा देना चाहिए, यही उसका उपाय है। अगला क्वेश्चन है, तेज क्या है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number B digital payment app है, जो किसके द्वारा लॉन्च किया गया था? गूगल के द्वारा लॉन्च किया गया है। क्लियर है? चलिए अगला है, निम्नलिखित में से कौन चंगेज खान का समकालीन था? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, सुल्तान शमसुद्दीन इल्तुतमिश। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, N A F T A का सदस्य है, तो इसका जो सही आंसर होगा, अच्छा पहले बात कर लेते हैं एन ए एफ टी ए है क्या। एन ए एफ टी ए है North American Free Trade Agreement, ठीक है, और इसका सदस्य क्या है, कौन कौन है? कनाडा है, मैक्सिको है और संयुक्त राज्य अमेरिका, तीनों के द्वारा एक समझौता ये किया गया था। ठीक है, इसी को क्या बोला गया है, North American Free Trade Agreement बोला गया है। ठीक है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन है हमारा, सर्वोच्च न्यायालय ने निजता के अधिकार को संविधान के किस मूलतः मूलभूत अधिकार के अधीन रखा है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी अनुच्छेद 21। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक रासायनिक परिवर्तन का उदाहरण है? तो इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा कागज का जलना। रासायनिक परिवर्तन वो परिवर्तन होता है कि जिसमें कि वो वापस अपने फॉर्म में नहीं आ सकता, उसी को रासायनिक परिवर्तन कहा जाता है। निम्नलिखित में से कौन अंतर्राज्यीय परिषद का गठन परिषद का गठन करता है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, यानी नीति आयोग। ठीक है, क्लियर है। चलिए अगला क्वेश्चन है, वह दूसरी भारतीय महिला कौन है जिन्हें मार्स मिशन पर नासा के साथ उड़ान भरी थी? ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, कौन से आईआईटी संस्थान में वास्तुशास्त्र को स्थापत्य कला के छात्रों की पढ़ाई में शामिल करने की योजना है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी आईआईटी खड़गपुर में। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है हमारा, विश्व का सबसे बड़ा बौद्ध मंदिर कहाँ स्थित है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी इंडोनेशिया में। विश्व का सबसे बड़ा बौद्ध मंदिर इंडोनेशिया के मध्यवर्ती जावा के योग्यकार्ता के निकट बोरोबुदुर में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, हड़प्पा स्थल किस नदी के तट पर अवस्थित है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, यानी रावी नदी के तट पर स्थित है। निम्न में से कौन सा रसायन वोटिंग सिलाई में स्थित होता है, इस्तेमाल होता है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा सिल्वर सल्फेट, यानी कि ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, अगला क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी। यहाँ देखिए फुफूंद है, तो फुफूंद जो है वो स्वपोषी नहीं है। ठीक है, फुफूंद क्या है, हेट्रोट्रॉप है। अगला क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा गैसीय वायु प्रदूषण नहीं है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी हाइड्रोकार्बन। ठीक है, हाइड्रोकार्बन क्या है? हाइड्रोकार्बन एक कार्बनिक यौगिक है जो संपूर्णतः हाइड्रोजन और कार्बन का बना हुआ होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दुर्गा नामक कार्यक्रम महिला सुरक्षा के लिए आरंभ किया गया था। इसका सही आंसर है हरियाणा में यह किया गया था। यह हरियाणा पुलिस के द्वारा जो राज्य में रोमियो की अनुचित गतिविधियों को नियंत्रित करने के लिए और महिलाओं को सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए अप्रैल 2017 में दुर्गा नामक एक ऑपरेशन शुरुआत की गई थी। क्लियर है, चलिए तो ये था पूरा सौ का सौ क्वेश्चन जो bihar SI के pre exam में पूछा गया था। अगर इसका pdf चाहिए तो आप नीचे दिए गए लिंक से डाउनलोड कर सकते हैं या फिर नीचे दिए गए लिंक से हमारे ग्रुप को ज्वाइन करके उस ग्रुप से आप ले सकते हैं। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन दबा दीजिए ताकि सारे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। Thanks for watching.